Hey guys, welcome to channel exam Guruji. उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और आप जिस किसी भी EXAM की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो भी अच्छी चल रही होगी। तो गाइस, हम डिस्कस कर रहे हैं UKSSSC की जो ग्रुप सी में 746 वैकेंसी आई उसके रिगार्डिंग। आज डिस्कस करेंगे प्रमुख व्यक्तित्व संक्षिप्त की, यानी कि कुछ जो उत्तराखंड के इंपॉर्टेंट पर्सन हैं, फेमस पर्सन हैं, उनके बारे में जानेंगे। पार्ट 15 है, डेट मीन के 14 पार्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। सामने प्लेलिस्ट का ऑप्शन है, उस पर आप क्लिक करेंगे। वहां से क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन दिखाई देगी। आप यहाँ से सारे के सारे पार्ट एक्सेस कर सकते हैं। तो मेरी सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी UKSSSC के एस्पायरेंट हैं और हमारे चैनल पर वीडियो देख रहे हैं, उन्होंने चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए। SUBSCRIBE करने के बाद बेल का आइकन दिखेगा, उस पर प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो आने वाली वीडियो उनका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप वीडियो को ईजिली एक्सेस करते रहें। सेकंड, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है आज की वीडियो का, उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी डैश ने अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिवीर संगठन बनाया था। खुशीराम आर्य, हरगोविंद पंत या Kaluram Mehra, Baldev Singh Arya. C option is the correct answer for this question. अगला है, कुली उतार कुली बेगार आदि आंदोलन के कारण बद्रीदत्त पांडे को क्या पदवी या क्या नाम दिया गया? कुर्मांचल केसरी, हिमालय पुत्र, गढ़वाली शेर या फिर Kumaon Veer. Option A is the correct answer, Kurmanchal Kesari. अगला है, कुमाऊं के ब्राह्मणों द्वारा हल न चलाने की प्रथा को किसने तोड़ा? हरगोविंद पंत, खुशीराम आर्य, प्रयागदत्त पंत या फिर भवानी सिंह रावत। तो आंसर होगा इसका option number A, Hargobind Pant. Next है, दलितों के उत्थान के लिए शिल्पकार सुधारणी सभा का गठन किसने किया था? हरगोविंद पंत, खुशीराम आर्य, प्रयागदत्त पंत या फिर भवानी सिंह रावत। तो आंसर होगा बी, खुशीराम आर्य। नेक्स्ट है, गोविंद पंत को उनके साथी किस नाम से बुलाते थे? हिमालय पुत्र, गढ़वाल पुत्र, कुमाऊं पुत्र या फिर गोविंद बल्लभ महाराष्ट्र। तो आंसर होगा डी, गोविंद बल्लभ महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, पंत जी प्रेम सभा की स्थापना कब और कहाँ की? 1914 में काशीपुर, 1915 में अहमदनगर, 1915 में काशीपुर या फिर 1914 में अहमदनगर। तो आंसर होगा ए, 1914 में काशीपुर। पंत जी को भारत रत्न कब मिला था? 26 जनवरी 1956, 26 जनवरी 1957, 26 जनवरी 1958, 26 जनवरी 1955। तो बी ऑप्शन 26 जनवरी 1957 is the correct answer for this question. उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस में जो कुमाऊं का प्रतिनिधित्व किसने किया था? प्रयाग दत्ता पंत, govind ballabh pant, हसदेव औली या फिर इंद्र सिंह नयाल। तो सी आंसर करेक्ट होगा, हसदेव औली। उत्तराखंड की धरती पर गांधी आंदोलन को शुरू करने का श्रेय किसको जाता है? प्रयाग दत्ता पंत, govind ballabh pant, हसदेव औली या फिर इंद्र सिंह नयाल। तो करेक्ट आंसर होगा प्रयाग दत्ता पंत, यानी कि ऑप्शन ए। अगला है, उत्तराखंड से जेल जाने वाले प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कौन थे? भवानी सिंह रावत, मोहन सिंह मेहता, सोबन सिंह जीना या फिर प्रयाग दत्ता पंत। तो करेक्ट आंसर होगा मोहन सिंह मेहता।
नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने राय बहादुर की पदवी किसको दी थी? भवानी सिंह रावत, मोहन सिंह मेहता, सोवन सिंह जीना या फिर प्रयाग दत्त पंत। तो C answer Sovan Singh Jeena is the correct answer for this question. अगला है, किसने कहा कि तुम मुझे तोड़ सकते हो, मोड़ नहीं सकते? भवानी सिंह रावत, मोहन सिंह मेहता, सोवन सिंह जीना या फिर dev suman. तो करेक्ट आंसर होगा इसका option number D, Dev Suman. Next है, उत्तराखंड के लिए उत्तर प्रदेश सरकार में अलग से पर्वतीय विकास मंत्रालय का गठन जो है वो किसने किया? भवानी सिंह रावत, हेमवती नंदन बहुगुणा, विशंबर दत्त चंदोला या फिर govind ballabh pant. तो करेक्ट आंसर होगा बी, हेमवती नंदन बहुगुणा। अगला है, लोकतांत्रिक समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया? भवानी सिंह रावत, हेमवती नंदन बहुगुणा, विशंबर दत्त चंदोला, govind ballabh pant. तो करेक्ट आंसर जो है बी, हेमवती नंदन बहुगुणा। अगला है, narayan datt tiwari उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कितनी बार बने? एक, दो, तीन या फिर चार बार? तो करेक्ट आंसर होगा इसका सी, यानी कि तीन बार वो इसके मुख्यमंत्री बने हैं। जानते हैं कि वो कब कब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने? उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पिचासी और उन्नीस सौ अट्ठासी में। एक बार वो उत्तराखंड के भी बने हैं दो हज़ार दो में। ठीक है, कुमाऊं का सबसे प्राचीन कवि गुमानी का मूल नाम क्या था? विशंबर दत्त, लोक रतन पंत, मुकुंद राम, dev suman. तो आंसर होगा इसका option number B, Lok Ratan Pant. Next है, किसे गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है? विशंबर दत्त चंदोला, लोक रतन पंत, मुकुंद राम या फिर dev suman. तो आंसर होगा इसका A, Bishambar Dutt Chandola. Next question है, विकास पुरुष के नाम से निम्नलिखित में कौन प्रसिद्ध है? विशंबर दत्त चंदोला, लोक रतन पंत, हेमवती नंदन बहुगुणा, narayan datt tiwari. तो करेक्ट आंसर होगा डी। आई होप कि सबको पता होगा ये। संन्यासी, जहाज का पंछी, घृणामयी, पर्दे की रानी, सुबह के भूले आदि उपन्यासों की रचना किसने की? sumitra nandan pant, लोक रतन पंत, इलाचंद जोशी या फिर govind ballabh pant. तो करेक्ट आंसर जो होगा वो है option number C, Ilachand Joshi. Next है, नेक्स्ट नाटक व उपन्यास विद्या में लेखन हेतु कौन प्रसिद्ध है? sumitra nandan pant, लोक रतन पंत, इलाचंद जोशी या फिर govind ballabh pant. तो option number D is the correct answer for this question. Kohinoor का लुटेरा नाटक किसने लिखा था? sumitra nandan pant, लोक रतन पंत, इलाचंद जोशी, govind ballabh pant. तो करेक्ट आंसर जो होगा वो है इसका option number D, Govind Ballabh Pant. अगला है, गोसाई दत्त या गुस्से किसके बचपन का नाम है? sumitra nandan pant, लोक रतन पंत, इलाचंद जोशी या फिर govind ballabh pant. तो A is the correct answer for this question. किसके सुझाव पर ऑल इंडिया रेडियो का नाम आकाशवाणी किया गया? sumitra nandan pant, लोक रतन पंत, इलाचंद जोशी या फिर govind ballabh pant. तो correct answer for this question Sumitra Nandan Pant और यानी कि ऑप्शन ए।
पंत जी को पद्म भूषण किस वर्ष में मिला? 1955, 1961, 1963, 1965। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है 1961 is the correct answer for this question. Sumitra Nandan Pant को 1968 में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए दिया गया? चिदम्बरा, कोहिनूर का लुटेरा, जहाज का पंछी, यमुना के बागी बेटे। तो आंसर होगा चिदम्बरा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, यमुना के बागी बेटे, भीम अकेला, उत्तर बाया है, भैंस का कटिया, मोहन गाता जा आदि रचनाएं जो हैं वो किसने लिखी हैं? विद्यासागर नौटियाल, भजन सिंह, डीडी शर्मा या फिर शैलेश मटियानी। तो आंसर होगा इसका विद्यासागर नौटियाल, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, आर्यों का आदि निवास मध्य हिमालय किसने लिखी? विद्यासागर नौटियाल, भजन सिंह, डीडी शर्मा या फिर शैलेश मटियानी। तो आंसर होगा भजन सिंह, यानी कि ऑप्शन बी। हिलांस नामक प्रसिद्ध कविता संग्रह किसकी है? भगवती चरण निर्माही, भजन सिंह, डीडी शर्मा या फिर शैलेश मटियानी। तो आंसर होगा इसका option number A, Bhagat Singh, Bhagwati Charan Nirmahi. अगला है, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड किसको कहा जाता है? भगवती चरण निर्माही, भजन सिंह, डीडी शर्मा या फिर शैलेश मटियानी। तो correct answer is Bhagwati Charan Nirmahi, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, संस्कृत साहित्य के किस विद्वान को बिना पीएचडी के डिग्री के डीलिट की उपाधि दी गई? भगवती चरण निर्माही, भजन सिंह, प्रोफेसर डीडी शर्मा या फिर डॉक्टर शशिधर शर्मा। तो ऑप्शन डी जो है is the correct answer for this question, Shashidhar Sharma. Garhwal के लोक नृत्य, तपोभूमि गढ़वाल आदि रचनाएं किसकी हैं? Shivanand Nautiyal, Gopeshwar Kothiyal, professor DD Sharma, doctor Shashidhar Sharma. तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शिवानंद नौटियाल। किसने लोक गायक झुसिया दमाई पर शोध प्रबंध लिखा? Surendra Singh Pangti, Gopeshwar Kothiyal, professor D D Sharma या फिर गिरीश तिवारी गिरदा। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो है इसका option number D, Girish Tiwari Girda. दो खंडों में उत्तराखंड, कितना सच और कितना छल के लेखक जो हैं वो कौन है? सुरेंद्र सिंह पंगती, गोपेश्वर कोठियाल, प्रोफेसर डी डी शर्मा या फिर गिरीश तिवारी गिरदा। तो ऑप्शन ए जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा सुरेंद्र सिंह पंगती। केकड़े, काला मुंह, दूर का आकाश, बांसुरी बजती रहे आदि किसके प्रसिद्ध नाटक हैं? सुरेंद्र सिंह पंगती, गोपेश्वर कोटियाल, प्रोफेसर डी डी शर्मा या फिर गोविंद चातक। तो ऑप्शन जो होगा इसमें डी वाला Govind Chatak is the correct answer. Dola Palki जैसी कुप्रथा को समाप्त कराने में किस समाज सुधारक की विशेष भूमिका रही है? राय बहादुर, गोपेश्वर कोटियाल, जयानंद भारती या फिर गोविंद चातक। तो ऑप्शन नंबर इसमें सी वाला जयानंद भारती करेक्ट होगा।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड में दलितों को शिल्पकार नाम दिलाने में किसने विशेष भूमिका निभाई? राय बहादुर, मुंशी हरिप्रसाद टमटा, जयानंद भारती या फिर गोविंद चातक। तो इस क्वेश्चन के लिए आंसर होगा बी, मुंशी हरिप्रसाद टमटा ने भूमिका निभाई थी। चिपको आंदोलन के लिए डालियों का दुगड़िया संगठन का गठन किसने किया? राय बहादुर, मुंशी हरिप्रसाद टमटा, चंडी प्रसाद भट्ट या फिर गोविंद चातक। तो करेक्ट आंसर होगा सी, चंडी प्रसाद भट्ट। नेक्स्ट है, चंडी प्रसाद भट्ट का पर्यावरण संरक्षण के रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ तिरासी या फिर उन्नीस सौ चौरासी। तो correct answer is the option number B, 1982 में इनको ये पुरस्कार मिला था। चिपको आंदोलन को विश्व स्तर पर किसने फैलाया? सुंदरलाल बहुगुणा, राय बहादुर, बलवंत मनराल या फिर अवधेश कौशल। तो इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन ए, सुंदरलाल बहुगुणा। किसने, किस पर्यावरणविद ने उन्नीस सौ इक्यासी में पद्मश्री लेने से इनकार कर दिया था? सुंदरलाल बहुगुणा, रणबीर सिंह बिष्ट, यशोधर मठपाल या फिर मुंशी हरिप्रसाद टमटा। तो करेक्ट आंसर जो है वो है ए, सुंदरलाल बहुगुणा। अगला है हिमालय वन्य जीव संस्थान जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था, उसकी स्थापना कब हुई? किसने की? सुंदरलाल बहुगुणा, रणवीर सिंह बिष्ट, कल्याण सिंह रावत मैती या फिर मुंशी हरिप्रसाद टमटा। तो आंसर होगा कल्याण सिंह रावत या मैती, जिन्हें बोला जाता है। शौर्य वन व मैती वन जो कारगिल शहीदों की स्मृति में वन लगाया गया, वो किसने लगाया? सुंदरलाल बहुगुणा, रणवीर सिंह बिष्ट, कल्याण सिंह रावत मैती या फिर मुंशी हरिप्रसाद टमटा। तो again answer is Kalyan Singh Rawat Maiti, option C is the correct answer. Next है, भीमताल में किसने अपने प्रयासों से लोक संस्कृति संग्रहालय संस्कृति संग्रहालय की स्थापना की? यशोधर मठपाल, रणवीर सिंह बिष्ट, कल्याण सिंह रावत मैती या फिर मुंशी हरिप्रसाद टमटा। तो आंसर होगा यशोधर मठपाल। अगला है, डिब्रूगढ़ की बाढ़ नामक प्रसिद्ध डॉक्यूमेंट्री किसने लिखी थी? यशोधर मठपाल, नारायण सिंह थापा, कल्याण सिंह रावत मैती, मुंशी हरिप्रसाद टमटा। तो आंसर जो होगा वो है इसमें ऑप्शन बी, नारायण सिंह थापा की ये डॉक्यूमेंट्री थी। सौर ऊर्जा वैज्ञानिक स्पेस ने भानु प्रताप यंत्र, चरखा और लैंप बनाया था। यशोधर मठपाल, नारायण सिंह थापा, कल्याण सिंह रावत मैती, श्री कृष्ण जोशी। तो आंसर जो होगा वो है इसमें option number D, Shri Krishna Joshi ने ये सारे आविष्कार किए थे, मतलब बनाया था इन्हें। एनोफिलीज मच्छर की खोज पर 1902 में नोबेल पुरस्कार पाने वाले सर रोनाल्ड रॉस का जन्म अठारह सौ सत्तावन में कहाँ हुआ था? ALMODA, रानीखेत, ऋषिकेश या फिर CHAMOLI. तो आंसर जो होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Almora is the correct answer for this question. अगला है, पद्मश्री पाने वाले उत्तराखंड के प्रथम वैज्ञानिक थे देवी दत्त पंत, नीलांबर पंत, केशव दास, अनुरागी अवधेश कौशल। ठीक है, तो आंसर जो होगा वो है नीलांबर पंत।
नेक्स्ट है, राज्य से प्रथम महिला सांसद कौन बनी थी? गौरा पंत, कमलेंदु मती शाह, ठगुली देवी, सुशीला डोभाल। तो आंसर जो होगा वो है option number B, Kamlendu Mati Shah. अगला है, उत्तराखंड की प्रथम महिला सैन्य अधिकारी कौन है? कुमारी माया टमटा, कमलेंदु मती शाह, भावना गुरनानी या फिर सुशीला डोभाल। तो आंसर होगा Bhavna Gurnani, option C is the correct answer. तो लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हम, पचास क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। ठीक है, तो गाइस आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। लास्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की प्रथम महिला आईएएस कौन चुनी गई? कुमारी माया टमटा, कमलेंदु मती शाह, भावना गुरनानी, ज्योतिराव पांडे। तो आंसर जो होगा वो इसका ऑप्शन नंबर डी, ज्योतिराव पांडे। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें अगर आपने लाइक ना किया हो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अपने आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब बिल, करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको आगे की वीडियो भी मिलती रहे। Thank you very much for staying with us and supporting us.